वेलकम टू नॉलिज सीकर्स गाईज और आज के वीडियो में हमसाल करने वाले है बैसिक एलेक्ट्रिकल इंजिनेरिंग का जो पिछला इंसेम का पेपर था मींस 2019 का जो न्यू पैटन है उसके हिसाब से जो पहला पेपर आया था बीडबली का उसमें से यूनिट नंबर का ए क्योंकि अगर ये वीडियो आप पहले देखते हों गई तो आपको थोड़ा समझ में नहीं आएगा क्योंकि आपके बेसिक फॉर्मुलेज क्लियर नहीं रहेंगे जैसा हमारा न्यू पैटन अभी हुआ है पूने यूनिवर्सिटी का सूस में एक यूनिट के दो सब कोशन साथ है तो पहला आता है कोशन नंबर वन और दूसरा आता है कोशन नंबर टू सो एक तो हमें कोशन नंबर वन सौल करना पड़ता है या फिर हमें कोशन नंबर टू सौल करना पड़ता है जो हमें सबसे एजी लगता है वो आपको सौल करना चाहिए तो देखे मैं बात कर आसानी से solve कर पाऊंगे, so देखिए इस numerical में क्या लिखा है, so हम क्या करते है कि इस numerical को पढ़ते पढ़ते ही, इस numerical का given लिख लेते है, so देखिए guys, इस numerical में लिखा है, देखिए इसको अच्छे से फोल्ड करते है और फिर पढ़ते है इसको, देखिए, a coil of 500 turns, means अपन given में अभी लिख लेंगे, given a coil of 500 turns, मतलब, N दिया है 500, फिर दिया है, turns in uniformly wound on a iron ring of mean circumference, circumference दिया है 25 cm, इस centimeter है तो इसको मैंने आपको पहले बताए, कुछ भी centimeter में रहा तो इसको हमने meter में convert करना है, तो इसको कर दिया, हमने meter में convert, 25 cm, having area of cross section, area of cross section मतलब area होता है, यह दिया है 15 cm2, cm2 है, इसलिए हम इसको करन करेंगे convert, इसका answer आजाएगा इतना, meter square, when coil carrying current of 1 ampere, so 1 ampere का current भी carry करते हैं, means यह आपके current भी दिया हुआ है, वह जो किया है 1 ampere, produces flux density of 0.8 tesla, हमें flux density भी दिया हुए, जो किया है B equals to 0.8 tesla, means हमें flux density भी दिया हुई है, सो अब हमें निकालना क्या है, तो यह पर डा इरेक ली दिया है, निकालना है माइधनाइजिंग फार्स H, flux निकालना है, इंडॉर इंडॉक्टरणस निकालना है, और ऋर रिनेट्व dónde intuitive of iron निकालना है, means हमें two find में हमें लिखालना है या पर पहले तो हमें h निकलना है फिर हमें flux निकलना है flux फिर हमें निकलना है inductance l और फिर हमें निकलना है relative permeability mu r तो ठीक है सबसे पहले हम h निकालेंगे तो अगर आपको basic formulas नहीं आते तो आप description में जाके वीडियो पर click करके आप वह formulas देख सकते हो तो देखिए h का formula होता है n i upon l so n की value हमें पता है जो की है 500 i भी हमें पता है जो की है 1 और l की value भी हमें पता है 25 इंटू 10 raise to power minus 2 so हम इसे कर लेंगे solve so solve करने के लिए हम scientific calculator लेंगे इसका on करेंगे डब्बे की button दबाएगे 500 into 1 divided by 25 into 10 raise to power minus 2 इसको करेंगे तो solve हमारा answer है 2000 so h हमारा है 2000 अब h का unit हमें पता रहना चाहिए और h का unit होता है ampere turns पर meter so यह हो गया हमारा पहला answer दूसरा हमें चाहिए 5 means flux निकालना है तो हमें v दिया हुआ है means density दिया और density का formula आपको पता है b equals to flux upon a तो हमें flux निकालना है तो flux is equals to हो जाता है b a so इसका formula हमने b की value दिया है 0.8 और area हमारे पास दिया हुआ है area है 15 into 10 raise to power minus of 4 तो हमारा answer आजाएगा देखिए 0.8 into 15 into 10 raise to power minus 4 तो इसका answer आजाएगा h और flux आ गया है अब हमें निकालना है l l मतलब होता है inductance अब inductance का formula इसके form में आता है n 5 upon i n 5 upon i so n भी ये भी ये आई भी ये तो हम values put कर देंगे direct so values put करने के रहे हमें कुछ करना पड़ेता है जो given में values है वही डालना है flux ये है 1.2 into 10 raise to power minus 3 और i की value होती है इसको हम कर देंगे calculate calculate करने के लिए क्या use करेंगे scientific calculator into 1.2 into 10 raise to power minus of 3 upon 1 तो हमारा answer आ जाएगा 3.5 जिसको हम कर देंगे जिसको हमारा 0.6 so 0.6 और इसका unit होता है henry's henry's inductance आगे हमारा 0.6 henry's अब हमें निकालना है आपे mu r अभी हमें निकालना है relative permeability अब आपको यह तो पता है mu is equals to mu nought upon mu r होता है तो अभी निकालना है mu r means हमें निकालना है relative permeability हमें निकालना है अब relative permeability, relative permeability का formula हो जाएगा mu upon mu not, देखिए guys mu not की value तो हमारे पास है बट mu की value हमारे पास नहीं है अब इस mu की value हम कैसे find करेंगे, देखिए, mu की value हम find करने के लिए हम formula लगे, mu equals to b by h, देखिए हमारे पास b b है और h b हमने a पे निकाला था, b हमें दिया हुआ है और h हमने a पे निकाला था, तो हम b by h करके mu निकाल देंगे तो इसका answer आजाएगा, b by h का answer आजाएगा 0.8 upon, और h की value थी, 200, 2000, इसको हम solve कर लेंगे, तो हमारा answer आजाएगा, 0.8 upon 2000, तो यह हमारा answer आया है, 4 into 10 raise to power minus 4, तो यह है 4 into 10 raise to power minus 4, यह आ गई हमारी mu की value, अब mu की value मिल गए, तो हम mu r आराम से निकाल सकते हैं, so mu r हो गया, mu, mu है 4 into 10 raise to power minus 4, 4 into 10 raise to power minus 4, upon mu not की value आपको पता है, 4 pi into 10 raise to power minus 7, अगर आपको mu not की value नहीं आ दे होती, तो आप trick use कर सकते हो, कैसे use करेंगे, 4 into 10 raise to power minus of 4, upon, अभी trick use करेंगे, तो shift 7, 33, आ गया हमारा mu, calculate कर ल 318, तो relative permeability आती है, 318.309, इसका कोई unit नहीं होता है, इसलिए हमने आपको unit नहीं लिखा है, अब हमारे इतना solve हो गया है, तो हमने क्या करना है, जो भी हमारे main main answer है, जो हमें निकालने बोला तो उसको हमें box, एक box कर देना, जब हम box करते हैं, तो examiner को solve, मतलब correction करने में बह आज भी मिल जाते हैं, यह हमारा main question, यह हमारे main answers, तो देखिए, हमने कितने easily हमें, यह 6 marks का question, देखिए, 6 marks के लिए आया था, यह question कितने easily solve किया, बस हमें basic formula learn होना चाहिए, basic formula, अगर आपको basic formula नहीं पता हो, तो आप link, वीडियो के description में जाके, वो formulas देख सकते हो, और आसा marks easily score कर सकते हो, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगता है, तो वीडियो को like और चैनल को subscribe, जरूर कीजिए, thank you